यूपी में कई राजनेता ऐसे हैं जो अपनी संपत्ती को लेकर भी अक्सर चर्चा में रहते हैं मायवती तो अपनी संपत्ती को लेकर अक्सर विरोधियों की निसाने पर रही मुलायम सिंग यादव की संपत्ती भी कई बार सुर्खियों में रही इसी राज्जी में कई नेता ऐसे भी हैं जो तो बेशुमार दौलत के मालिक हैं लेकिन अपनी पत्नियों से काफी गरीब हैं तो आये जानते हैं ऐसे ही कुछ चर्चित नेताओं के बारे में सबसे पहला बाहुबली विधायक मुक्तार अंसारी जेल में बंद बाहुबली बस्पा विधायक मुक्तार अंसारी की बेगम अफसा अंसारी उनसे ज्यादा संपत्ती की मालकिन हैं 2017 में बस्पा विधायक ने जो हलफ नामा पेश किया था उसके मुताबिक मुक्तार के नाम दो करोड पांच लाग की तो उनकी पत्नी के पास करीब 14 करोड रुपे की संपत्ती है दूसरा बीजेपी विधायक और मंतरी नंद गुपाल गुपता इलाबाद दच्छन से बीजेपी विधायक और मंतरी नंद गुपाल गुपता नंदी यूपी के बेहद अमीर विधायकों में से एक है उनकी पास कुल करीब 57 करोड रुपे की संपत्ती है नंदी से अमीर उनकी पत्नी अभिलाशा गुपता है अभिलाशा प्रियागराच की मेर भी हैं अभिलाशा के नाम करीब 43 करोड रुपे की चल अचल संपत्ती पो इनंदी के पास करीब 14 करोड रुपे की प्रोपटी भी है उनके नाम तीसरा समाजवादी पार्टी के इसुक्त समाजवादी पार्टी के गद्दावर नेता आजम खान रामपूर से लोग सबासांसद है वह भी अपनी पत्नी से गरीब है 2019 में उनके चुनावी हलफ नामे के मताबिक उनके पास करीब सबा करोड रुपे की संपत्ति है तो वहीं उनकी पत्नी के पास करीब 3.5 लाक रुप उनकी पत्नी भावनी देवी के पास 7 करोड से जादा की संपत्ति है वही राजा भहिया के पास करीब 6 करोड रुपे की संपत्ति है पांचवा चिल्लू पार विधान सभा सीट से बीसपी विधायक विनेशंकर तिवारी गौरकपूर के चिल्लापूर विधान सभा सीट से बीएसपी विधायक विनेशंकर तिवारी बाहु बली हरी शंकर तिवारी की बेटे हैं मौजुदा विधान सभा में विनेशंकर दूसरे सबसे अमीर एमिले हैं उनकी कुल संपत्ती करीब सरसत करोड रुपे है विनेशंकर ने 2017 के अपने चुनावी हलफ नामे में बताया था कि उनकी पत्नी उनसे ज्याद अमीर है पत्नी के नाम करीब 36 करोड रुपे की चल अचल संपत्ती है वहीं बसपा विधायक विनेशंकर के नाम पर 31 करोड रुपे की प्रॉपटी है चटा शिर्पाल यादव शिर्पाल यादव यूपी के सबसे बड़े और ताकतवर राजनेतिक परिवार के एहम सदस्य है शिर्पाल यादव की पत्नी सरला यादव उनसे अमीर है 2019 में मुलायम सिंग के भाई शिर्पाल यादव नी जो हलफ नामा दिया था उसमें बताया था कि उनकी पास करीम 9 करोड रुपे की कुल संपत्ती है इसमें से 7 करोड के लगभग उनकी पत्नी के नाम है वही 2 करोड उनके नाम है